Very good morning students. आज हम अपैरल डिज़ाइनिंग कोर्स के अंतर्गत डिज़ाइन के तत्व, Elements of Design के बारे में बातचीत करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि परिधान डिज़ाइनिंग मींस अपैरल डिज़ाइनिंग क्या है। अपैरल डिज़ाइनिंग एक टेक्निक है जो पैटर्न बनाने और कपड़े की सिलाई जैसे विशिष्ट कार्य से संबंधित है। परिधान डिज़ाइनिंग में डिज़ाइनर की तकनीक और कलात्मक रचनात्मकता शामिल है। परिधान डिज़ाइनरों को कपड़े के निर्माण की निगरानी के साथ साथ संकल्पना बनाने की जरूरत भी होती है। मीन्स कि जब हम कपड़े के डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, इट्स मीन कि हमको उसके कॉन्सेप्ट के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले कि इसमें हम क्या चीज़ इंक्लूड करेंगे, इसको बनाने से क्या होगा, और किसी पर्टिकुलर मीन्स किसी पर्टिकुलर इंसान के लिए हम कुछ चीज़ बना रहे हैं तो उसका बॉडी बिल्डअप कैसा है, तो उसमें किस तरह की डिज़ाइनिंग हमें करनी है, किस तरह का कपड़ा उसकी डिज़ाइन, जो डिज़ाइन हम बना रहे हैं उसके लिए कौन सा कपड़ा सूटेबल है। इट्स मीन कि उसको उस डिज़ाइन के बारे में और उसकी जो क्रिएटिविटी है उसके बारे में और डिज़ाइन के कॉन्सेप्ट के बारे में पता होना चाहिए। अब हम डिज़ाइन के तत्व के बारे में बात करेंगे। किसी भी डिज़ाइन को बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं उसे हम डिज़ाइन के तत्व कहते हैं, जैसे कि line, space, shape and form, light, colour, texture, pattern. सबसे पहले अब हम लाइन के बारे में बात करेंगे। किसी भी दो बिंदुओं को मिलाने वाले जो रेखा है, मीन्स की जो एक रेखा जो है दो बिंदुओं को मिलाती है। रेखा आंख को उस दिशा की ओर ले जाती है जिस दिशा में वो जा रही है, उस क्षेत्र को विभाजित करती है जिसके माध्यम से यह गुजरता है। इस प्रकार अंतरिक्ष में विच्छेद बिंदु प्रदान करती है। रेखा के एक सतत पथ के साथ दो या अधिक बिंदुओं को जोड़ सकती है, आकृति या सिलवेट को परिभाषित करती है तथा एक मूड या चरित्र को भी व्यक्त करती है। क्योंकि जैसे कोई रेखा पतली होती है, कोई मोटी होती है, कोई थोड़ी तिरछी होती है, कोई मुड़ी हुई होती है, तो डिफरेंट टाइप की जो लाइंस हैं वो डिफरेंट टाइप का मूड हमारे लिए क्रिएट करती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं भी किसी भी डिज़ाइन को बनाने के लिए हम रेखा का प्रयोग करते हैं और जिस टाइप की हम रेखा का प्रयोग करेंगे वह उस तरह का इफेक्ट क्रिएट करेगी। जैसे जब हम रेखा की बात करते हैं तो उसके नाइन डायमेंशंस हैं, मीन्स नौ पहलू हैं। जैसे कि उसका पाथ कैसा है, कि सीधा है या टेढ़ा है, उसकी थिकनेस कितनी है, मोटाई कैसी है, उसमें इवननेस कितनी है और कंटिन्यूटी कितनी है, कहीं बीच में ब्रेकडाउन तो नहीं हो रही है। कुछ रेखा पहले कंटिन्यूस चलती है, फिर ब्रेकडाउन होती है, फिर स्टार्ट होती हैं डिजाइनिंग में। वैसे इसकी शार्पनेस कैसी है, कंटूर कैसा है, मीन्स किनारे कैसे हैं लाइन के, और उसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, लंबाई कैसी है और उसकी दिशा कैसी है, डायरेक्शन कैसी है। ये सारे बिंदु हमारे रेखा के पहलुओं को बताते हैं और हमारे डिज़ाइन, जब डिज़ाइन में इन पहलू को हम प्रयोग करते हैं रेखा बनाने में, तो ये अलग-अलग टाइप का मूड क्रिएट करती हैं और डिज़ाइनिंग में इफेक्ट क्रिएट करती हैं।
अब हम बात करते हैं स्थान, स्पेस के बारे में। स्थान क्षेत्र या सीमा है, इस तरह दृश्य डिज़ाइन का एक महत्वपूर्ण तत्व है। स्थान या तो सपाट हो सकता है या खाली मात्रा वाला हो सकता है, मीन्स त्रिआयामी हो सकता है, इसमें वॉल्यूम हो सकता है। किसी भी डिज़ाइन का मूल तत्व स्थान है, जिसमें रेखा, आकृति, रंग, बनावट या पैटर्न हम रखते हैं। किसी भी स्थान में जब आप रेखा खींचते हैं तब उसको हम कोई आकृति प्रदान करते हैं। मीन्स सपोज हम कोई डिज़ाइन बना रहे हैं, मीन्स कैसे कपड़ा है, कपड़ा भी एक क्या है, प्लेस है, स्थान है, उसमें अलग अलग टाइप के हम मोटिव्स बनाते हैं, अलग अलग टाइप की शेप्स बनाते हैं। तो ये पर्टिकुलर जो हमारा स्पेस है उसी में हम पर्टिकुलर टाइप की डिज़ाइन को ड्रॉ करते हैं। और ये स्पेस जो हमारा होता है वो एक खाली भी हो सकता है। मीन्स सपोज हमने कोई लाइन खींची है तो उसके बाहर का और उसके बाहर कुछ भी नहीं है, तो वो हमारा क्या कौन सा हो गया, फ्री स्पेस हो गया। जो अंदर वाला है वो क्लोज स्पेस हो गया है। Now we talk about the shape and forms. Shapes क्या है, फॉर्म क्या है, दोनों दोनों एक जैसे तो हैं लेकिन दोनों के परिभाषा में डिफरेंस है और दोनों अलग अलग इफेक्ट देते हैं। जैसे कला कपड़ों में आकार को साम, हम कहते हैं, जब कहते हैं कि कोई शेप है या आकार है, ये आमतौर पर क्या है, सपाट और द्विआयामी होता है, मीन टू डायमेंशनल होता है। समतल सजावटी डिज़ाइन जैसे पैटर्न, रूपांकन या परिधान के भाग जैसे कॉलर, जेब, ये क्या है हमारे शेप है। जब हम बात करते हैं फॉर्म की, ये क्या होता है, थ्री डायमेंशनल होते हैं। इनमें क्या कह सकते हैं कि इनकी सतह में जो होता है आयामी में परिभाषित किया जाता है कि सतह से घिरा हुआ होता है। यदि कोई आकार रिक्त है तो यह प्राय आंतरिक भाग को हम वॉल्यूम के रूप में देखते हैं और यदि ठोस है तो हम उसको मास बोलते हैं। जैसे क्यूब है, क्यूब हमारा क्या हो गया, थ्री डायमेंशनल हो गया। वैसे कोई भी अगर ट्रायंगल शेप है तो हमारा क्या है, अगर खाली थ्री डायमेंशन है it's mean कि ये क्या हमारा शेप है। अगर उसका हमारा उसमें वॉल्यूम है, it's mean it is in a form. अब हम बात करते हैं लाइट की, जो एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व है हमारी डिज़ाइनिंग में। इसको बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं कि इसको एज ए एलिमेंट नहीं समझते हैं, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है हमारी डिज़ाइनिंग का। प्रकाश को इतना महत्वपूर्ण नहीं समझा जाता और शायद ही कभी इसे एक कला माध्यम माना जाता है, अनिवार्य रूप से कपड़ों में। हालांकि प्रकाश के बिना कोई दृश्यता नहीं है, कोई दृश्य डिज़ाइन नहीं हो सकता। मीन जब जैसे हमने देखा कि मार्केट में जाते हैं कपड़े देखने के लिए तो कितनी लाइट हम वहाँ पे फोकस करते हैं और लाइट की इफेक्ट के कारण कभी हमें डिज़ाइन ही अलग दिखती है और कभी उसका जो मेन मेन कलर है वही हमको डिफरेंट दिखाई पड़ता है और जब बाहर आते हैं तो अलग दिखाई पड़ता है। तो प्रकाश न केवल रोशनी और रंग प्रदान करता है बल्कि रेखाओं, रूप और सतहों को परिभाषित करता है और रेखांकित करता है।
प्रकाश वह तत्व है जो कपड़ों सहित भौतिक दुनिया को प्रकट करता है। हालाँकि प्रकाश भ्रांतिजनक डिज़ाइन का भी तत्व है, मीन्स कैमोफ्लेजिंग इफ़ेक्ट भी देता है। जैसे मैंने बताया कि जो अलग कपड़ा, सपोज़ कपड़ा किसी और कलर का होता है, जब हम मार्केट के अंदर जाते हैं वो हमें अलग दिखाई पड़ता है और जब बाहर आते हैं वो अलग दिखाई पड़ता है। ये ये तो कैमोफ्लेजिंग इफ़ेक्ट है, बट जब हम कब डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, डिज़ाइनिंग में अगर लाइट नहीं है तो हमें उसकी कोई भी जो डिज़ाइन के एलिमेंट्स हैं, सपोज जैसे लाइन है, शेप्स हैं, उनकी शार्पनेस, उनकी ब्राइटनेस हम लोग को सही से दिखाई नहीं पड़ती, क्या कलर यूज़ हो रहा है। तो इस चीज़ के लिए लाइट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमें बहुत ही ध्यानपूर्वक लेना चाहिए जब हम कोई डिज़ाइनिंग कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं कलर की। कलर के जब हम बारे में बात करते हैं, किसी भी डिज़ाइन में अलग-अलग इफ़ेक्ट को क्रिएट करने के लिए कलर का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। जब हम बात करते हैं रंग, रंग दीप्तिमान और सूक्ष्म आभा है जो हमें असंख्य प्रफुल्लित सूक्ष्म एवं निराशात्मक क्षणों से आवृत करता है। हम रंग के प्रति प्रतिक्रिया शारीरिक और मनोवैज्ञानिक रूप से देते हैं, कभी-कभी सचेत रूप से और अक्सर अनजाने में देते हैं। जैसे सपोज कभी हम एकदम से ब्राइट कलर देखते हैं तो एकदम से अट्रैक्ट होते हैं उसके प्रति, तो और हमें एक अलग सा इमोशंस जो हमारे होते हैं, अलग-अलग इमोशंस होते हैं हर कलर के लिए। कभी हमें एंथुसियास्टिक लगता है, कभी हमें डल फील होता है। इस तरह से तो कलर जो है, जब हम डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, कलर का यूज़ बहुत ही ध्यानपूर्वक करना चाहिए, which creates different different type of moods and emotions in individuals. तो रंग डिज़ाइन का एक तत्व है जो हमें स्टोर रैक में एक विशेष परिधान में ठहराव देता है। सपोज कोई एक अलग से कलर दिखाई पड़ता है या ब्राइट है या सबटल कलर्स हैं, तो वो एक अलग ही इफेक्ट देते हैं हमें। और कभी-कभी हम एकदम से बहुत अच्छा कलर लगता है, हमें ठहराव देते हैं। तो रंग वस्तुओं को भेद करने और पहचानने में मदद करता है। ये वस्तुओं का दृश्य आकार या माप बदलता है और आकर्षण प्रदान करता है। कभी-कभी देखा है कि कुछ कलर हम यूज़ करते हैं वो डलनेस देते हैं, कभी लाइटनेस देते हैं और कभी बहुत ही ब्राइटनेस देते हैं, इंटेंसिटी बढ़ जाती है हमारी टूवर्ड्स that particular colour. तो हमें कलर को भी जब हम डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, we have to understand कि what colour we have to use for particular thing और इससे क्या इफेक्ट हमारे डिज़ाइनिंग में और हमारे जो प्रोडक्ट बन के आ रहा है उसमें क्या हो रहा है। जब हम बात करते हैं रंग के आयाम मीन्स क्या डायमेंशंस हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं यू की। यू क्या है? ये प्योर कलर, जब कोई प्योर कलर होता है जिसमें हमने कुछ भी कलर मिक्स नहीं किया है तो उसे हम ह्यू बोलते हैं। जैसे कि प्रकाश तरंग में तरंग एक विशेष समूह है, शुद्ध लाल रंग है, नीला रंग है, ह्यू की गुणवत्ता है और प्रकाश तरंग दैर्ध्य द्वारा निर्धारित किया जाता है कि क्या यह एक प्रत्यक्ष स्रोत से या रंजित स्रोत से परिलक्षित किया गया है। मीन्स कि ये उसका प्योर सोर्स से मतलब मीन्स कि it should be in a pure form. जब हम बात करते हैं वैल्यू की, value means it's it's mean lightness and darkness of the colour. जब किसी रंग में सफ़ेद रंग को मिलाते हैं तो ये टिंट बनता है और उसे हाई वैल्यू में से अंकित करते हैं। और जब किसी रंग में हम काले रंग को मिलाते हैं तो वो शेड, उसको शेड कहते हैं और जो उसकी वैल्यू को हम डिनोट करते हैं वो लो वैल्यू करके डिनोट करते हैं।
तीसरा उसकी डायमेंशन इंटेंसिटी। जब इंटेंसिटी की हम बात करते हैं तो यह रंग की चमक मीन्स ब्राइटनेस को और डलनेस को दर्शाता है। चमकीला मतलब कि हमारा कलर की चमक कैसी है, मीन्स ब्राइटनेस रंगों में उच्च होनी चाहिए और जब मंद है मीन्स इसकी इंटेंसिटी लो है। अब हम बात करते हैं टेक्सचर की। जब हम कोई भी डिज़ाइनिंग कर रहे हैं तो हम किसी सरफेस में करते हैं, तो सरफेस में जब हम करते हैं तो वो हमारा सरफेस क्या कहलाता है, टेक्सचर, कि उसकी बनावट कैसी है। तो हम जब बनावट को दो कारण से कपड़ों के लिए महत्वपूर्ण है, सपोज कि हम जब उसको टच करते हैं किसी भी कपड़े में, हम जो उसका टेक्सचर है वो दो तरह से हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बाय टचिंग, जब उसको ऐसे छूते हैं वैसे ही अपनी इंद्रियों से स्पर्श करा, दृष्टि और श्रवण से, कि एक तरह की बनावट की जो उसकी बनावट है उसको स्पर्श करके ऐसे कर लिया कि इसका उभरा हुआ सरफेस आ रहा है या सपाट आ रहा है इसमें, या पाइल्स इरेज्ड फॉर्म है सरफेस में, तो उसको हम छू के देख के और श्रवण करके, सपोज सपोज कभी हम किसी कपड़े को छूते हैं तो हम टच करते हैं तो एक अजीब सी जर्जरापन सा होता है या रफनेस सी होती है या स्मूथ सा सरफेस होता है या बहुत ही स्लिपरी सरफेस होता है। इस तरह से हम टेक्सचर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जो टेक्सचर होता है कपड़े का वो डिफरेंट फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे कि कि कौन सा धागा है, कौन सा हमने फाइबर यूज़ करा है, धागे में कितने ट्विस्ट हैं, जब हमने उसको कपड़ा बनाया कौन सी उसमें हमने वीव यूज़ करी है, जब उसमें कपड़ा बन गया तो उसमें कौन सी फिनिशिंग करी है हमने। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो हमारे कपड़े के टेक्सचर को डिफाइन करते हैं। और डिज़ाइनिंग में कपड़े का बहुत महत्व है। जैसे आप जानते हैं कि जैसे सपोज़ कि जाड़ों में ही है, हमारे पास अलग अलग टाइप के कपड़े होते हैं, उससे उन कपड़े की एक पर्टिकुलर क्वालिटी भी पता चलती है कि ये वार्मथ है या नहीं है। दूसरा चीज़ की उसमें जब हम टच कर रहे हैं तो उसका कैसा हमें इफ़ेक्ट आ रहा है, गर्म आ रहा है, ठंडा आ रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो हमारे मेनली कपड़ा की जो डिज़ाइनिंग जब हम कर रहे हैं, मीन्स कोई पर्टिकुलर डिज़ाइन कर रहे हैं, तो कपड़े का टेक्सचर बहुत इंपॉर्टेंट है उस चीज़ के लिए। Now we talk about the pattern. Pattern क्या है? पैटर्न जो हमारा आकार है, वजन है, कपड़े की नाजुकता है, उसमें भव्य एवं गतिविधि को प्रबलता को प्रभावित करता है जो पैटर्न होता है, जो कपड़ों एवं परिधानों की बहुमुखी गुणवत्ता में योगदान देता है। पैटर्न एक कपड़े में लाइनों, स्थान और आकृति की व्यवस्था है और इस प्रकार सामूहिक भौतिक और मनोवैज्ञानिक प्रभावों को संरेखित करता है। पैटर्न के दृश्यात्मक, भौतिक और मनोवैज्ञानिक प्रभाव होते हैं। जैसे हम जब पैटर्न की बात करते हैं, पैटर्न मीन्स क्या है, जब हमने कोई डिज़ाइनिंग करी है तो उसमें जब डिफरेंट फीचर्स हमने एडअप कर दिए हैं और जो पूरा प्रोडक्ट निकल के आया वो हमारा पैटर्न है। तो पैटर्न में कौन कौन सी चीज़ें हमने यूज़ करी हैं, किस शेप में हमने डिज़ाइनिंग करी है, तो उस शेप में हमारा पैटर्न होगा और ये सारे फैक्टर्स मिला के हमारे डिज़ाइनिंग में प्रभाव डालते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जब हम डिज़ाइनिंग की बात करते हैं, कपड़े की डिज़ाइनिंग में, तो उसमें जो भी हम डिज़ाइनिंग कर रहे हैं तो डिज़ाइन एलिमेंट उसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट है और डिज़ाइन एलिमेंट जैसे मैंने बताया कि लाइन है, शेप है, फॉर्म्स है, टेक्सचर है, पैटर्न है, कलर है, इन सबको हमको ध्यान देना है। जब हम इन सबको ध्यान देंगे तब हमारा एक पर्टिकुलर डिज़ाइन जो आ रहा है, जो पर्टिकुलर पर्पस के लिए है, वो फुलफिल होगा। अदर कोई भी अगर एलिमेंट को हम ध्यानपूर्वक यूज़ नहीं करते हैं, उसका प्रयोग नहीं करते हैं, तो हमारा डिज़ाइनिंग में कुछ ना कुछ कमी रहेगी और जो पर्टिकुलर पर्पस के लिए हम जिसको बना रहे हैं वो वो नहीं बन के आएगा। और जो हमारा इंटेंडेड कंज्यूमर है या इंटेंडेड प्रोडक्ट जिस कंज्यूमर के लिए हम बना रहे हैं उसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं करेगा। इसलिए हमें डिज़ाइनिंग करते समय हमें डिज़ाइन एलिमेंट्स का बहुत ध्यानपूर्वक प्रयोग करना चाहिए, जिससे कि हमारी डिज़ाइन अच्छी बन के आए और हमारी पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट को फुलफिल करे और जो हमारे कंज्यूमर्स के लिए सूटेबल हो। धन्यवाद।